आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। तो सबसे पहले अगर हम आज के ऑप्शन चेन डाटा को समझने की कोशिश करें तो एक बार डाटा रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पे स्टिल वीकनेस बनी हुई है मार्केट में। जैसे कि मैंने आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में भी आपको मैंने बताया था कि अगर मार्केट स्लाइटली गैप अप खुल रहा है तो आप शॉर्ट कर सकते हो, फ्लैट खुल रहा है तो आप शॉर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे निफ्टी गैप अप खुला, गैप अप अराउंड सत्रह हज़ार दो सौ नब्बे के आसपास का गैप अप हुआ, हाई आपका सत्रह तीन सौ का बना और यहाँ से ऑलमोस्ट करीब करीब डेढ़ सौ पॉइंट यहाँ से ऑलरेडी कमाने को मिल चुके हैं यहाँ पे, क्योंकि ऑलरेडी इसने फर्स्ट फॉल दिखाया, फिर सेकंड एग्जैक्टली रेजिस्टेंस लेके दोबारा से नीचे आया है। अगर हम यहाँ पे ऑप्शन चेन डाटा को देखें तो यहाँ पे आपको क्लियरली पता चलेगा कि अराउंड सत्रह दो सौ पे आपको कॉल राइटर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। एटीन पॉइंट नाइन लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है यहाँ पे और सत्रह तीन सौ की कॉल पे भी करीब पचास लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, जो कि कह सकते हैं काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट है। पुट साइड की बात करें, सत्रह दो सौ की पुट सबसे इंपॉर्टेंट होगी, अड़तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अगर हम सत्रह दो सौ के नीचे दोबारा से फिसलते हैं तो फिर यहाँ पे जो सेल ऑफ है वो थोड़ा सा और गहरा जा सकता है। बट कल हम बहुत एक कह सकते हैं एक स्ट्रेट लाइन में गिरे थे, तो आज थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी के साथ गिर सकते हैं, लेकिन गिरेंगे फिर भी हम, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर हम सत्रह हज़ार सौ के नीचे निकले या सत्रह हज़ार अस्सी अगर हमने आज के इंटरडे में ब्रेक कर दिया तो फिर आपको सत्रह हज़ार भी ब्रेक होता हुआ दिखाई दे सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, यानी सत्रह हज़ार सौ से लेकर सत्रह हज़ार अस्सी तक इसको सपोर्ट मिलना चाहिए। अगर मिलता है तो फिर हो सकता है हम एक दो दिन यहाँ पे होल्ड कर जाएं इस पर्टिकुलर पोजीशन में। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। और ये वीडियो मैं थोड़ा सा जल्दी इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी मेरा काम हो चुका है, क्योंकि जैसा कि मैंने कल प्लान किया था उसके हिसाब से ही मार्केट खुला और ऑलरेडी एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिल चुका है, तो इसलिए यहाँ पे अब मैं ज़्यादा मार्केट से कोई आ, फाइट नहीं करना चाहता अननेसेसरी अपने प्रॉफिट को बढ़ाने और घटाने के लिए, तो इसीलिए वीडियो थोड़ा जल्दी डाल रहा हूँ। अब बात कर लेते हैं चार्ट की। तो चार्ट पे अगर क्लियरली देखो इंडिकेशन क्या है, आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है। अगर आप थोड़ा सा फोकस करोगे तो ये देखो, ये एक ट्रेंड लाइन थी खिंचती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। इसके नीचे ये ब्रेकडाउन की तैयारी कर रहा है निफ्टी। तो आपको यहाँ पे स्टिल मैं आपको यही बोलूँगा कि आप डे हाई का स्टॉप लॉस लगा के थोड़ा शॉर्ट का ही प्लान करो। अगर कल का लो ब्रेक होता है, यानी ये लो ब्रेक होता है, तो फिर यहाँ पे क्या है कि और भी आपको तेज़ गिरावट देखने को मिल सकती है। अदरवाइज़ ये इसी चैनल के अंदर कंसोलिडेशन कर सकता है। आज का हाई का स्टॉप लॉस लगा लो अगर आपको शॉर्ट करना है। अगर आप इस सेल ऑफ में पार्टिसिपेट नहीं कर पाए, यानी ये जो मॉर्निंग में सेल ऑफ आया अराउंड 120-130 पॉइंट का टॉप से, इसमें अगर आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाए हो, इसमें आप 60-70 पॉइंट नहीं कमा पाए हो, तो फिर आप थोड़ा सा आप थोड़ा सा सावधानी के साथ काम करिएगा, क्योंकि अब थोड़ी सी वॉलेटिलिटी रहेगी, क्योंकि कल हम बहुत तेज़ी से गिरे हैं। अब ऐसा नहीं होगा कि आज भी तेज़ी से गिर जाएंगे, ठीक है ना, क्योंकि जाहिर सी बात है कल काफ़ी लोगों ने मार्केट को गिरते हुए देखा, तो उनकी एक्सपेक्टेशंस यही रहेगी कि आज भी मार्केट तेज़ी से गिर जाएगा। लेकिन अगर टारगेट वाइज देखा जाए तो ऑलरेडी निफ्टी के टारगेट हिट हो चुके हैं। अराउंड देखा जाए तो देखो यहाँ पे ये वॉलेटिलिटी आई थी और इसके नीचे तक हम ट्रेड कर चुके हैं, यानी कल हमने जो देखो ये जो टारगेट, ये जो लेवल था सत्रह हज़ार दो सौ पचास का, ऑलरेडी कल हिट हो चुका है। तो अराउंड अगर हम देखें तो आज का जो दिन होगा वो थोड़ा सा कंसोलिडेशन वाला हो सकता है या थोड़ा सा बाउंस बैक वाला हो सकता है। तो थोड़ा सा आपको सावधान रहना और ये जो ट्रेंड लाइन है इस पर ज़रूर फोकस रखिएगा। ये बेसिकली ये ट्रेंड लाइन मार्केट को होल्ड कर रही है। देखो स्टिल यहाँ पे पंद्रह मिनट की, पाँच मिनट की कैंडल ग्रीन बनती हुई दिखाई दे रही है। तो थोड़ा सा ध्यान रखना है, जब तक ये अपने लो के नीचे यानी इस लो के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट न करे तब तक आपको यहाँ पे शॉर्ट, एग्रेसिव शॉर्ट नहीं करना चाहिए। जब ये इस लो के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करे तभी आपको यहाँ पे एग्रेसिव शॉर्ट करना चाहिए। अदरवाइज़ यहाँ पे ये क्या है, थोड़ा सा बाउंस बैक या साइडवाइज जा सकता है मार्केट और आपको लॉस हो सकता है। बात कर लेते हैं Bank Nifty की, तो Bank Nifty को भी देख लेते हैं। यहाँ पे Bank Nifty में भी स्टिल मैंने आपको क्या बोला था कि अगर गैप अप खुलता है तो देखो आप गैप अप खोला, गैप अप खोलने के इमीडिएटली इसने ऑलमोस्ट सैंतीस आठ सौ का लो बना दिया था, यानी करीब करीब चार सौ पॉइंट का फॉल ऊपर से देखने को मिला था। यहाँ से दो सौ पॉइंट कमाए जा चुके हैं, हैं। फिर ये पुल बैक आया और फिर फॉल आया। अब देखो यहाँ पे क्या कर रहा है ये कंटिन्यूसली, अगर थोड़ा सा प्राइस एक्शन बना समझने की कोशिश करोगे तो देखो यहाँ से क्या हो रहा है, ये ऊपर से फॉल आया, फिर पुल बैक आया, फिर फॉल आया और ये फिर नीचे जा रहा है। तो प्राइस एक्शन प्योरली कैसा बन रहा है, आपको नेगेटिव बनता हुआ प्राइस एक्शन दिख रहा है। यानी Bank Nifty में आज के ट्रेडिंग सेशन में S B I stock, P S U bank stock participate कर सकती हैं, क्योंकि यहाँ पे एस बी आई के ऑलरेडी रिजल्ट आ चुके हैं। कल ऑलमोस्ट टॉप से एस बी आई गिर गया था। तो कल की के अगर मैं बताऊं तो मेरे पास एस बी आई की 520 की पुट मैंने अराउंड सात रुपये की ली थी, अभी अराउंड ग्यारह रुपये के आसपास चल रही है। एक पोजिशनल वो पुट है, ठीक है। तो मेरे को एक्सपेक्टेशन है यहाँ पे कि एस बी आई थोड़ा सा गिर सकता है, जिसकी वजह से Bank Nifty में स्टिल प्रेशर रहेगा। तो ये चीज़ समझ लीजिए कि Bank Nifty हो सकता है आज के ट्रेडिंग सेशन में ज़्यादा पार्टिसिपेट करे रेदर देन निफ्टी, क्योंकि निफ्टी कल बहुत तेज़ी से गिरा था, Bank Nifty भी गिरा था, लेकिन निफ्टी भी कल ऑलरेडी ज़्यादा गिर चुका था। तो Bank Nifty यहाँ पे गिर सकता है क्योंकि Bank Nifty में स्टिल जगह है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। कहाँ तक गिर सकता है इसको अगर हम समझने की कोशिश करें तो देखो सीधा सीधा लेवल है आपके पास एक इम्पॉर्टेंट, वो होगा आपका सैंतीस हज़ार छः सौ। इसके नीचे हम सरके तो फिर आप समझ लो अराउंड दो तीन सौ पॉइंट का और एक्सटेंशन आपको मिल सकता है। अगर इसको सपोर्ट लेना है तो इसी लेवल पे इसको सपोर्ट लेना पड़ेगा, यानी ये जो लो बना है इसको दोबारा से इसको टेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर ये इसको ब्रेक कर देता है तो प्योरली पूरा एक प्राइस एक्शन पूरा नेगेटिव कन्वर्ट होता हुआ दिखाई देगा और फिर यहाँ पे हो सकता है जो सेल ऑफ है वो थोड़ा सा गहरा जा सकता है। तो आपको सारे मैंने आपको सिनेरियो इंटरडे के आपको समझा दिए हैं, यहाँ पे ये चीज़ समझ लीजिए। बाइंग आपको तभी करनी है जब निफ्टी और Bank Nifty अपने डे हाई के ऊपर ट्रेड करने लग जाए, उससे पहले आपको कोई बाइंग नहीं करनी चाहिए। यानी इस हाई के ऊपर अगर Bank Nifty टिक जाता है तो फिर आपको शॉर्ट कवरिंग की मदद से आपको थोड़ा सा प्रॉफिट मिल सकता है, अदरवाइज़ यहाँ पे ऊपर से सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा। सेम चीज़ निफ्टी मैंने ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि ये ट्रेंड लाइन अगर ब्रेकडाउन होती है सत्रह दो सौ के नीचे अगर ये कंटिन्यूसली ट्रेड या सत्रह हज़ार 180 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर प्रॉब्लम बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है आपको मार्केट में। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो मैं एक बार डाउ फ्यूचर आपको दिखा देता हूँ कैसा कामकाज कर रहा है, क्योंकि यूएस मार्केट में भी काफ़ी अच्छी वॉलेटिलिटी देखी गई थी कल। ऑलमोस्ट मार्केट पहले आपका रेड में ट्रेड किया, फिर ग्रीन में ट्रेड किया, फिर बहुत ऊपर गया, ऊपर के बाद फिर सेल ऑफ आ गया। तो डाउ फ्यूचर फ्लैट ही है, यानी इसका मतलब क्या है, जो क्यूज़ हैं हमारे पास वो नेगेटिव ही हैं, क्योंकि यहाँ पे जब तक बड़ा बाउंस बैक नहीं देखने को मिलेगा तब तक यहाँ पे प्रॉब्लम बनी रहेगी। तो हो सकता है आज हमारा मार्केट थोड़ा सा होल्ड करने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि आप देख रहे हो, देखो ये कैंडल पे ध्यान रखो आप, ये अगर इसको ब्रेकडाउन होना है तो सत्रह दो सौ के नीचे की पंद्रह मिनट की कैंडल अगर क्लोज हो जाती है तो फिर यहाँ पे ब्रेकडाउन हो सकता है। सेम चीज़ आप Bank Nifty को ये देख सकते हो, यहाँ पे ये नीचे गया है, अगर ये डे लो के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है आज के, तो फिर यहाँ पे कह सकते हैं 200 से 250 पॉइंट की फर्दर गिरावट देखने को मिल सकती है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।